नमस्कार दोस्तों, हाजिर हैं आपके सामने एक और वीडियो लेकर के, जिसमें हम आपको बताएंगे कि चुनाव आयोग ने बिजली और सहकारिता विभाग को क्या निर्देश दिए हैं जो कि एक उम्मीदवार को एनओसी लेने के लिए उनकी ज़रूरत होती है, और उसी के साथ नामांकन का आज आखिरी दिन भी है। तो शुरू करते हैं वीडियो को। हरियाणा में जो पंचायती राज संस्थाओं के पहले चरण के चुनाव के लिए आज नामांकन का आखिरी दिन है, बुधवार यानी 19 अक्टूबर। इस दिन शाम तीन बजे तक नामांकन किया जा सकेगा। इसके बाद 20 अक्टूबर को चुनाव नामांकन की छंटनी की जाएगी और 21 अक्टूबर को दोपहर तीन बजे तक अपना नामांकन आप वापस ले सकते हैं। इसके बाद प्रथम चरण के उम्मीदवारों को ले को लेकर के उनकी तस्वीर साफ हो जाएगी। हरियाणा राज्य निर्वाचन आयुक्त धनपत सिंह ने कहा कि पहले चरण के लिए इसी दिन उम्मीदवारों द्वारा नामांकन वापस लेने के बाद चुनाव चिन्ह आवंटित किए जाएंगे और उम्मीदवारों की सूच, अंतिम सूची भी जारी कर दी जाएगी। 30 अक्टूबर को पंचायत समिति सदस्यों व जिला परिषद सदस्यों का मतदान होगा और 2 नवंबर को सरपंच और पंच पद के लिए मतदान होगा। धनपत सिंह ने कहा कि इस बार के पंचायत चुनाव की गतिविधियां हमारी पंचायत पोर्टल पर देखी जा सकेंगी। इसमें उम्मीदवारों के नामांकन, चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशियों की अंतिम सूचियां डाली जाएंगी। इसके अतिरिक्त मतदान व मतगणना के दिन के लिए ई डैशबोर्ड तैयार करवाया जाएगा। इसी के साथ जो चुनाव आयोग हैं, जो राज्य निर्वाचन आयोग हैं, उन्होंने भी बिजली और सहकारिता विभाग को निर्देश दिया है कि अगर कोई भी उम्मीदवार पर कोई देनदारी अगर नहीं है तो उसे तत्काल ही एनओसी जारी कर दी जाए। हरियाणा राज्य निर्वाचन आयोग ने बिजली और सहकारिता विभाग को निर्देश दिए हैं कि उम्मीदवारों के नो ड्यूज सर्टिफिकेट जल्द जारी करें। इसके साथ साथ सिर्फ उम्मीदवारों की देनदारी की जांच करें। यदि उम्मीदवार पर कोई देनदारी नहीं है तो तत्काल नो ड्यूज सर्टिफिकेट जारी किया जाए। किसी के परिवार पर यदि कोई देनदारी है तो इस वजह से उम्मीदवार का नो ड्यूज सर्टिफिकेट न रोका जाए। राज्य निर्वाचन आयुक्त धनपत सिंह ने इस संबंध में मंगलवार को आज एक पत्र के माध्यम से हरियाणा सहकारिता विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव, बिजली विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव, हरियाणा राज्य कृषि और ग्रामीण विकास बैंक के प्रबंध निदेशक, दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम व उत्तरी हरियाणा बिजली वितरण निगम के प्रबंध निदेशक, सहकारिता समितियों के रजिस्ट्रार को निर्देश दिए हैं कि नो ड्यूज सर्टिफिकेट जल्द से जल्द जारी किए जाएं। तो इसी के साथ आपको ये समझ में आ गया होगा कि जो नो ड्यूज सर्टिफिकेट है उसके लिए भी एक बड़ी जद्दोजहद उम्मीदवार को करनी पड़ रही थी, जिसका संज्ञान चुनाव आयोग ने लिया है और उन्होंने ये लेटर जारी कर दिया है। तो आज आप नामांकन का आखिरी दिन है, अपना नामांकन आज दाखिल कर लें और टाइम रहते कर लें ताकि आपको दिक्कत ना आए। इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। आप सभी उम्मीदवारों को हमारी शुभकामनाएं।